नमस्कार विद्यार्थियों, जय सियाराम, जय हनुमान। आज मैं इस लेक्चर का जो है लास्ट पार्ट लेके आया हूँ Indus Valley Civilization का। देखिए, मैंने जो शुरुआत किया वो कंटिन्यू है, आप ध्यान रखेंगे। आज ये अंतिम लेक्चर है सिंधु घाटी सभ्यता का, तो इस लेक्चर को मैं बहुत कम समय में अभी ख़त्म कर दूंगा क्योंकि ज़्यादा बचा नहीं है, मैक्सिमम चीज़ें पढ़ा चुका हूँ। तो आज का जो दिन है, आज का जो दिन है, आज लास्ट है, इसके बाद हम वैदिक सभ्यता पे आएंगे। तो जिस तरह से मैं निरंतरता बनाए हुए हूँ, आप भी बनाए रखिए और पिछले सारे लेक्चरों को आप पढ़ करके नोट्स बना लीजिए। मुझे पता बहुत से बच्चों ने बनाया भी है, पता ये आपकी मेहनत है जो आपको खुशी देगी कि हाँ मैं इतने लंबे समय तक इस लेक्चर को पूरा कर लिया। और उसको लगातार पढ़िएगा, पीडीएफ आपको दे दिया गया है। तो आज काफ़ी लंबा लेक्चर नहीं है, आज अंतिम इसका लेक्चर है, इसके बाद हम वैदिक सभ्यता को शुरू करेंगे। लेकिन जो आज देख रहे हैं उनके लिए बता दूं कि पहले के सारे लेक्चर को आप देख लीजिए, प्लेलिस्ट बना दी गई है। आप लिखेंगे ancient history by Vijendra sir ISRO academy, तो अपने आप आपको प्लेलिस्ट दिख जाएगी। तो पूरा Indus Valley Civilization मैं सारा एंशिएंट पढ़ाऊंगा, इसलिए अब चलिए आज लास्ट लेक्चर है Ancient History का, सॉरी Indus Valley Civilization का, देख लेते हैं क्या है। बहुत थोड़ी बात नहीं, बहुत कमी इसमें बचा है जो आज मैं पूरा करा देता हूँ। हाँ, एक बात तो आपको पता होगा कि सिंधु सभ्यता का आकार त्रिभुजाकार था, ये आपको ध्यान है ना। सिंधु सभ्यता का, का आकार त्रिभुजाकार था, ये तो आपको आइडिया है। अब देखिए थोड़ा सा हम लोग विचार कर लेते हैं कि इस सभ्यता में कुछ प्रतीक थे, उन प्रतीकों का क्या मतलब था। जैसे देखिए सिंधु सभ्यता में स्वास्तिक का चिन्ह मिला, सिंधु सभ्यता में आप देखेंगे स्वास्तिक का चिन्ह मिला, तो स्वास्तिक का चिन्ह किसका प्रतीक था? सूर्य उपासना का। स्वास्तिक का चिन्ह किसका प्रतीक था? सूर्य उपासना का। अब जरा आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में स्वास्तिक के चिन्ह के प्रमाण कहां मिले हैं। Now you will have to tell where the swastika symbol has been found, क्योंकि अब तो आप सब पढ़ चुके हैं। सांड जो था भगवान की सवारी माना जाता था। भैंस जो है, भैंस देवी देवताओं का दूत माना गया। बकरा जो है छोटे देवी देवताओं का दूत माना गया। मछली खाता मगरमच्छ ये नदी के देवता का चिन्ह है। तो कभी-कभी पूछ लिया गया था कि सिंधु सभ्यता में किसका क्या मतलब था, तो आपने देखा स्वास्तिक सूर्य उपासना है, मछली खाता मगरमच्छ नदी के जो है देवता का चिन्ह है, बकरा जो है आपने देखा छोटे देवी देवताओं का चिन्ह है। तो थोड़ा सा आप इसको ध्यान दे देंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता में क्या-क्या चीजें किस किस रूप में प्रतीकों को हम जानते थे। अब चलिए, अब देखिए इस सभ्यता का पतन कैसे हुआ। अब अंतिम पॉइंट है, इस सभ्यता का पतन कैसे हुआ। देखिए सबका अलग-अलग विचार है।
मार्शल और एस आर राव क्या कहते हैं कि सिंधु सभ्यता के विनाश का एकमात्र कारण बाढ़ है। मतलब decline of civilization according to Marshall and S R Rao, the only reason for the destruction of the Indus Valley civilization is flood. ये बाढ़ को मानते हैं, बाढ़ मानते हैं कि मार्शल और एस आर राव ने कहा कि ये सभ्यता बाढ़ से नष्ट हुई। अब आप जरा ध्यान देंगे कि जो, क्योंकि इन्होंने जब इस सभ्यता की खुदाई, खुदाई किया था तो इस पे, तो इस, इस सभ्यता के उन्होंने सात स्तर पाए थे, खुदाई में इसके सेवन लेयर्स पाए गए। तो इनका मानना था कि ये बाढ़ से सात बार उजड़ा और बसा है, यानी Marshall said that Mohenjo-daro was destroyed and resettled seven times due to flood, यानी कि ये बाढ़ के वजह से सात बार डिस्ट्रॉय हुआ है और सात बार रीसेटल्ड हुआ है, मतलब बसा है और उजड़ा है। ठीक है, तो आप ये ध्यान रखेंगे, इंग्लिश में भी है पीपीटी, अब कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो ये किसने कहा? मार्शल। तो मार्शल के अनुसार सिंधु सभ्यता का विनाश बाढ़ की वजह से हुआ। फिर आगे बढ़ेंगे, गार्डन चाइल्ड और पिगट महोदय क्या कहते हैं? स्टुअर्ट पिगट ने कहा और मार्टिन मिलर ने क्या कहा, इन तीनों ने यह माना था कि इनका पतन आर्यों के आक्रमण के कारण हुआ है। ये अब यही से समझना होगा। ये कहते हैं बाहर से आर्य आए थे, आर्यों ने सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को समाप्त किया आक्रमण से। अब यहीं से आर्यों की बात आगे शुरू होगी। अब वैदिक सभ्यता आएगा तो मैं समझाऊंगा ये कहां तक सही है। विलर जो थे, विलर ने क्या कहा कि आर्यों के युद्ध के देवता इंद्र, भाई आपने पढ़ा है ऋग्वैदिक काल में प्रसिद्ध देवता इंद्र, इंद्र का नाम सुने होंगे आप ऋग्वैदिक काल में। तो इन्होंने कहा जो ऋग्वैदिक काल में देवता इंद्र हैं वही जो है सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों पर आक्रमण किए थे। इंद्र को अर्थात इंद्र का मतलब पुरंदर होता है, पुरंदर मतलब दुर्ग का विनाश करने वाला। इंद्र का मतलब पुरंदर होता है, पुरंदर मतलब दुर्ग का विनाश करने वाला। तो ये जो आपके गार्डन चाइल्ड या मार्टिन मिलर है, इनका मानना था कि सिंधु सभ्यता के लोगों का विनाश आर्यों के आक्रमण से हुआ। ठीक है, और ये जो आर्य हैं इनमें जो सबसे मेन थे इंद्र थे। इंद्र को आर्यों, इंद्र को मतलब रिस्पॉन्सिबल माना गया कि इन्होंने ही सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों पर आक्रमण किया, क्योंकि इंद्र का मतलब पुरंदर होता है, पुरंदर मतलब किलों का नाश करने वाला। और इन्होंने इसको जस्टिफाई कैसे किया, आखिर कैसे इस बात की इन्होंने पुष्टि की, how they have justified their evidence. उनका मानना था कि देखो, बताते हैं बयालीस नर कंकाल मिले, हाँ कहीं कहीं किताबों में तीस दिया है, यानी विलर या ये लोग जब खुदाई कर रहे थे तो यहाँ पर 42 नरकंकाल, कुछ कुछ किताबों में 30 दिया है, तो 42 नरकंकाल एक साथ मिले। तो जब ये 42 नरकंकाल मिले हैं तो या कहीं कहीं 30 दिया हुआ है, तो इन्होंने उसी आधार पे बोल दिया कि ये आर्यों के आक्रमण के वजह से ही ये लोग मारे गए थे। तो लगातार बहुत बड़ी संख्या में नरकंकाल मिलने से इन्होंने ये बताया कि सिंधु सभ्यता के लोगों का विनाश आर्यों के आक्रमण से हुआ। लेकिन मैं बता दूँ, अभी जब आप वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे तो ये सब बातें सही नहीं है। इसके पीछे की कहानी कुछ और है, क्योंकि आप जब ऋग्वैदिक काल, जब आप वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे तो पता है ब्रिटिश लोग कहीं ना कहीं खुद को आर्यों से जोड़ रहे थे और अपने शासन को जस्टिफाई करने के लिए वो इस थ्योरी को दिए कि हाँ आर्यों ने आक्रमण किया, वही आर्य जो मध्य एशिया से बताते आए जाते हैं। लेकिन इन लोगों ने आर्यों को भी खुद से जोड़ने का प्रयास किया कि ये आर्यों ने ऐसा किया था कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का विनाश किया। तो हालाँकि ये थ्योरी आप जब मैं पढ़ाऊँगा वैदिक सभ्यता तो आपको समझ में आ जाएगी इस थ्योरी को भी लोगों ने विश्वास मतलब मतलब सही नहीं माना है, ठीक है। तो बस ये जो बयालीस या तीस नरकंकाल मिले उसी आधार पर इन्होंने कह दिया कि आर्यों ने विनाश किया और इंद्र नाम के देवता थे, हम लोग देवता मानते हैं, तो इन्होंने कहा इंद्र नाम के जो आर्यों के लीडर थे उन्होंने मतलब हत्या की। कई बार पूछा गया पुरंदर का मतलब क्या है, किलों का विनाश करने वाला, दुर्ग का विनाश करने वाला। तो एक थ्योरी ये है, तो आपने देखा अभी मार्शल ने बाढ़ माना, इन्होंने आर्यों का आक्रमण माना। फिर आप देखेंगे अमलानंद घोष क्या कहते हैं। अमलानंद घोष ने कहा कि Harappa सभ्यता के पतन का कारण पतन जलवायु परिवर्तन से हुआ। अब अमलानंद घोष ये कहते हैं कि इसका पतन जलवायु परिवर्तन से हुआ। तो आप देख रहे हैं कोई भी कहीं भी एक मत नहीं है, कहीं जलवायु परिवर्तन है, कहीं बाढ़ है, कहीं आर्यों का आक्रमण है। तो इस तरह से मैंने बताया कि किस किस तरह से सिंधु सभ्यता के पतन के बारे में लोगों का क्या क्या विचार था। ये ध्यान रखिए किसने क्या कहा। अब चलिए आगे देखते हैं। हाँ, थोड़ी सी बात और है, सिंधु सभ्यता को आप पहली तरह जानते हैं ये कांस्य युगीन सभ्यता है, है ना। मतलब इसको हम क्या कहते हैं, ब्रोंज एज सिविलाइजेशन। याद है कितने नाम है, कांस्य युगीन सभ्यता, सिंधु सरस्वती सभ्यता, प्रथम नगरीय सभ्यता, Harappa सभ्यता, बहुत सारे नाम है इसके। बाकी प्रोटो हिस्ट्री तो है ही है, आद्य ऐतिहासिक काल। तो सिंधु सभ्यता कांस्युगीन सभ्यता भी दी गई, क्योंकि देखो यहाँ पर तांबे और टिन के मिश्रण से कांसे का प्रयोग किया गया। तांबा और टिन मिला के कांसा बनाते थे, हालाँकि तांबे का प्रयोग ज्यादा किया इन लोगों ने।
इस काल में हुआ, मतलब कांसे का प्रयोग इनके इस बात की जानकारी थी कि तांबा और टिन मिलाने से कांसा बनेगा, तो तांबे और टिन के मिश्रण से कांसा बना, तो इसको कांस्ययुगीन सभ्यता कह दिया गया। हाँ, लेकिन एक बात ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट चीज, कांसे का प्रयोग, कांसे का सीमित प्रयोग हुआ है। मतलब क्या, bronze was used in this period, क्या, but Harappa used bronze in a limited way. कांस्ययुगीन सभ्यता भले ही कहा गया, लेकिन कांसे का प्रयोग बहुत सीमित मात्रा में हुआ है। उसके पीछे क्या था कि टिन, टिन बहुत अल्प मात्रा में मिलता था। टिन जो है इनको बहुत कम मात्रा, यानी टिन का जो अवेलेबिलिटी था कम था, टिन ज़्यादा नहीं था, इसलिए कांसे का प्रयोग भले किया लेकिन सीमित मात्रा में, क्योंकि टिन ज़्यादा नहीं था, क्योंकि तांबा और टिन को मिला कांसा बनता है और टिन ज़्यादा था नहीं, तो इसीलिए कांसे भले ही कांस्ययुगीन सभ्यता कहते हैं, लेकिन ज़्यादा जो इन लोगों के औजार मिले हैं वे तांबे और पाषाण के, यानी तांबे के औजार हैं, पत्थर के औजार हैं। हालांकि कांसे के भी मिले हैं लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, कांसे का प्रयोग सीमित मात्रा में किया था इन लोगों ने, इसको ध्यान में रखेंगे। तो कांसे का प्रयोग क्या है, सीमित मात्रा में इन लोगों ने किया था, ये आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो ये मैंने पूरा जो है आपको समझा दिया, जो बचा था वो भी बता दिया, ठीक है। अब जरा आप देखेंगे कि इस सभ्यता के काल को लेकर के क्या है, है ना। सिंधु सभ्यता का थोड़ा काल देख लीजिए क्या क्या है। जॉन मार्शल ने क्या कहा, 3250 से 2750। अर्नेस्ट मैके बताते हैं 2800 से 2500। माधव स्वरूप वत्स कहते हैं 2700 से 2500। सीजे गेडे कहते हैं 2350 से 1700। मार्टिन व्हीलर कहते हैं 2500 से 1700। थोड़ा गलत हो गया है, 2500 से 1500 माना जाता है। जो मार्टिन व्हीलर हैं वो कहते हैं 2500 से 1500, क्योंकि 1500 बीसी के बाद से वैदिक सभ्यता आ जाती है। अल्चिन कहते हैं 2250 से 1750 बीसी। रेडियो कार्बन पद्धति ये 2300 से 1700 ईसा पूर्व, है ना। जो रेडियो कार्बन पद्धति वो 2300 से 1700 या 1750 भी कहीं कहीं दिया हुआ है, ठीक है, कहीं कहीं 1750 दिया हुआ है कार्बन डेटिंग। तो लगभग इसी को आसपास इस सभ्यता को ज़्यादा लोग कार्बन डेटिंग को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो ये भले 2300 से 1700 लिखा हो, लेकिन 2300 से 1750 तक इस सभ्यता का समय माना जाता है। बाकी किसने क्या क्या कहा वो आप ध्यान, वो आपके सामने है। तो सबका अलग अलग मत है। तो इस तरह से मैंने आज ये पूरा चैप्टर Indus Valley Civilization का खत्म कर दिया। अब मेरा आज आपको इस चैप्टर के खत्म होने के बाद अब मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा, लेकिन तब तक मैं आपको दो दिन का समय देता हूं, आज का और कल का और सोमवार तक का। सारे लेक्चर को ध्यान से पढ़ लेंगे जितना पढ़ाया है। उसके बाद फिर हम लोग, फिर मैं एक सेशन, लाइव सेशन लेके आऊंगा जिसमें हम लोग केवल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आपसे उम्मीद करता हूं कि उस लाइव सेशन में आप रहेंगे, लेकिन पूरे लेक्चर को पढ़ के आइएगा। अगर आप मेरे साथ चलेंगे तो Ancient History पूरा कवर करा दूंगा। बूंद बूंद से सागर बनता है, तो मेहनत कीजिए। मैं भी लगातार ऑफलाइन ऑनलाइन क्लास लेके इसको जारी किए हूँ और मैं लगातार जो मैंने वादा किया मैं उसे कंटिन्यू कर रहा हूँ। ज्ञान गंगा की सीरीज को आप पढ़ाई से जोड़िए, क्योंकि उसमें आपने देखा बहुत सी ऐसी बातें हैं जो आपको एक्स्ट्रा नॉलेज दे रही हैं, मगर वो भी आपके एग्जाम से संबंधित है। ध्यान रखिएगा, केवल किताबी बातों के अलावा भी और भी ऐसी बातें हैं जो हम लोग क्लास या इस लेक्चर में नहीं बताते हैं, तो उसको आप उसमें समझ लीजिए। आप जो बड़े एग्जाम दोगे, C D S, R O, A R O कोई भी दोगे, तो उसमें ज्ञान गंगा वाले दिए गए लेक्चर काम आएंगे। बहुत सी अच्छी बात है, तो आप उसको भी देखिए, इसको भी देखिए। बस सारी चीज़ों को व्यवस्थित करते जाइए और जिस तरह मैं मेहनत करके कंटिन्यू बना हुआ हूं, आप भी कंटिन्यूटी बनाए रखिए, ठीक है। और आपके सपोर्ट से ही मैं लगातार इसको कंटिन्यू किया हूं, आगे भी कंटिन्यू करेंगे। और अब आप देखेंगे साइंस के भी लेक्चर लेके आएंगे हमारे Amit sir, Hemant sir geography शुरू करने वाले हैं। तो आपको जब इतना मिल रहा है तो आप समेटिए और उसको व्यवस्थित तरीके, ऑफलाइन क्लास, ऑनलाइन क्लास सबको एक नोट्स में समेट दीजिए, ताकि आप मेहनत करके पहुंचिए जिस तरह हम लोग कर रहे हैं। तो मैं फिर कहूंगा, बहुत तेज दिमाग होना भी सफलता की गारंटी नहीं है। सफलता की गारंटी है निरंतरता, कंटिन्यूटी, और उस कंटिन्यूटी को बनाए रखिए जैसे हम लोग बना के रखें, ठीक है। फिर मिलते हैं एक बेहतर क्लास के साथ, वैदिक सभ्यता शुरू करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय सियाराम, जय हनुमान, जय भीम, जय बुद्ध। धन्यवाद।